नमस्कार, आप देख रहे हैं next9news, मैं हूं आपके साथ दीपक गुप्ता। mayawati को लेकर कुछ बड़ी खबरें सामने आई हैं। mayawati के बीएसपी के जो सांसद हैं वो bharat jodo yatra में शामिल हुए और शामिल होने के बाद चर्चा इस बात की शुरू हो गई कि क्या mayawati भी सोनिया गांधी और राहुल गांधी की तरफ रुख दिखाएंगी। इसके पीछे की कुछ वजह सामने आ रही है। दर्शकों, आपको बताते चले कि जो बातें श्याम सिंह ने करी है, जो सांसद शामिल हुए bharat jodo yatra में दिल्ली में, उसके बाद चर्चा इस बात की शुरू हो गई। उन्होंने जो बातें करी कि इस वक्त राहुल की यात्रा सभी धर्मों से ऊपर, राजनीतिक मुद्दों से हटकर है, क्योंकि ये देश की व्यवस्था और तमाम जो सरकार इस समय देश को चला रही है उनकी पोल खोलती नजर आ रही है, खासकर बीजेपी पर उनका निशाना है। लेकिन mayawati का क्या रुख है, ऐसी खबरें सामने आ रही हैं कि सांसद की bharat jodo yatra में मौजूदगी से mayawati नाराज हो गई हैं या नाराज हो सकती हैं या नाराजगी को लेकर कोई बड़ा फैसला सुना सकती हैं उस सांसद के खिलाफ। अब इस मामले को ज़्यादा जानने के लिए, तमाम बातों को जानने के लिए इस वक्त आप देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट, जिससे आपको ज़्यादा जानकारी मिलेगी। राहुल गांधी की bharat jodo yatra में एक गैर कांग्रेसी नेता दिखा तो बवाल मच गया। ये नेता कोई और नहीं, वह श्याम सिंह यादव हैं, जो लोकसभा में mayawati की पार्टी बीएसपी के सांसद हैं। उन्हें राहुल के मंच पर देख माना जा रहा है कि बीएसपी की तरफ से कुछ नाराजगी सामने आ सकती है, या तो mayawati का फैसला राहुल के समर्थन में हो सकता है। mayawati कांग्रेस पार्टी से ऐसे ही दूर दूर रहना पसंद करती हैं। अब अपनी ही पार्टी के सांसद के उसके साथ मंच शेयर करने पर उनका नाराज होना तो तय है। बताया जा रहा है कि श्याम सिंह यादव ने खुद कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी से राहुल गांधी के साथ यात्रा में शामिल होने की इच्छा जाहिर की थी। सोनिया गांधी खुद भी राहुल गांधी को आशीर्वाद देने पहुंची थी। लेकिन सवाल यह आता है कि सोनिया एक महिला सशक्त नेता होने के साथ क्या अपने साथ mayawati को भी जोड़ पाएंगी, क्योंकि इस समय तैयारी 2024 के लोकसभा चुनाव की की जा रही है। लेकिन आपको बता दें, कहा जा रहा है कि सोनिया गांधी के कहने पर ही राहुल ने बीएसपी सांसद श्याम सिंह यादव को यात्रा में शामिल होने का न्योता भेजा था। वह दिल्ली में कल पदयात्रा में शामिल हुए। अब तक तो बीएसपी की तरफ से श्याम सिंह के इस कदम पर कोई प्रतिक्रिया नहीं आई, लेकिन जानकार कहते हैं कि हो सकता है कि श्याम सिंह से mayawati से पूछकर यात्रा में शामिल हुए हों। और यह भी सवाल उठते हैं कि क्या mayawati इससे नाराज तो नहीं होंगी। हालांकि उत्तर प्रदेश के जौनपुर से लोकसभा सांसद श्याम सिंह यादव ने यात्रा में शामिल होने के बाद कहा कि वह एक बीएसपी के सांसद हैं, लेकिन राहुल गांधी का मंच तो राजनीति से ऊपर उठकर है। उन्होंने बताया कि वे राहुल गांधी के निमंत्रण के बाद यात्रा में शामिल हुए। उन्होंने कहा कि यात्रा का मकसद नेक और आज हम देख रहे हैं कि धर्म, राजनीति, जाति, संस्कृति के नाम पर भेदभाव किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हमारी पहचान विविधता में एकता की है। श्याम सिंह के इस कदम से mayawati के उन आरोपों पर सवाल उठने लगे हैं जिसमें कांग्रेस के खिलाफ खुलकर अपनी बात रखती आई हैं। लेकिन क्या mayawati का कांग्रेस की तरफ अब झुकाव होता दिख रहा है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी के सवालात कुछ अलग नजर आ रहे हैं। तो क्या श्याम सिंह यादव के बाद सवाल ये उठता है कि क्या mayawati का कोई बड़ा कदम कांग्रेस पार्टी की ओर देखने को मिल सकता है? क्या वो bharat jodo yatra में आ सकती हैं? क्योंकि अगर सांसद को न्योता भेजा गया होगा तो तमाम विपक्षी नेताओं को भी न्योता भेजा जा रहा है, जिसमें अखिलेश और साथ ही साथ बड़े बड़े नेता ओपी राजभर जैसे बड़े नेता हैं जो भी विपक्षी पार्टी में है, उनको जरूर संदेश भेजा जा रहा है कि इस यात्रा में जरूर शामिल हों। अब देखते हैं mayawati का क्या बड़ा कदम रहता है। तो देखा आप सभी ने किस तरीके से इस खास रिपोर्ट के माध्यम से सारी बातें आप सबके सामने रख दी, आसानी से आपने समीकरण समझ लिए। लेकिन अब ये भी समझ लीजिए कि यूपी की ओर जब bharat jodo yatra आएगी तो ऐसी ही पार्टियों पर नजरें रहेंगी कि क्या वो कांग्रेस का समर्थन करती हैं नहीं। सबसे पहले गौर करने वाली बात कि सोनिया गांधी का यहाँ पर फैसला था कि न्योता भेजा जाए, सभी विपक्षी पार्टियों को भेजा जाए। हमको तो कुछ बातें राष्ट्रपति पद के लिए याद आती है, जब राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू खड़ी हुई थी चुनाव में तो उन्होंने हर एक विपक्षी पार्टी के नेता को भी फोन करा था, संदेश भेजा था कि मेरा समर्थन जरूर करना। तो इस समय राहुल गांधी का और उनकी पार्टी का फर्ज बनता है कि अगर उन्होंने bharat jodo yatra मोदी सरकार यानी बीजेपी के खिलाफ निकाली है तो वह हर एक नेता को अपने साथ जोड़ने की कोशिश करे जो इस समय विपक्ष में खड़ा हुआ है। विपक्ष को अगर यहां पर साथ लेकर मजबूती से चलेंगे तो देश उनके साथ चलेगा, क्योंकि कहते हैं कि थोड़ा थोड़ा करके ही सही लेकिन बूंद बूंद से सागर जरूर भरता नजर आएगा। लेकिन अगर एक बाल्टी पानी निकाल लेंगे सागर से शायद उसमें कोई कमी भी नहीं आएगी। तो वही बात पड़ती है। इस समय सांसद शामिल हुआ है, लेकिन अगर mayawati आ जाती हैं तो कोहराम मच जाएगा यहाँ पर बीजेपी के खिलाफ। लेकिन कांग्रेस से हमेशा दूर दूर रही, जैसा कि हमने खास रिपोर्ट में जिक्र किया। तो mayawati क्या कभी कदम उठाएंगी भी या नहीं, तो कयासों पर आधारित ये खबर है। लेकिन जो जानकारियां हैं वो बहुत जरूरी हैं कि सोनिया गांधी इस समय बहुत बड़ी चाल चल रही है अपने साथ सभी विधायकों, समर्थकों, नेताओं, सांसदों को लाने के लिए, हर एक विपक्षी पार्टी को साथ लाने के लिए। तो इसमें आपका क्या मानना है, क्या सोनिया गांधी सही कर रही हैं या राहुल को अकेले चलने देना चाहिए ताकि वो राहुल अपनी ताकत दिखा सके और अपने आप को साबित कर सके कि वो पीएम मोदी के खिलाफ अकेले लड़े थे, उनके साथ इस लड़ाई में कोई नहीं था। अपनी राय कॉमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।